हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel jacpur पे। तो बच्चों, काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। यहाँ ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है, ज़िंदगी जियो इस कदर की मिसाल बन जाए। तो इसी के साथ ही बच्चों, आज हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं class 10 का बहुत ही इंपॉर्टेंट मैथ, जो कि आपके एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैथ है, इस मैथ के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा अगली वीडियो के नोटिफिकेशन को पाने के लिए। और हमारे डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कीजिए, वहाँ पर आपको जो है आपको आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आपके व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आपको ऑल प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए बच्चों, इस सवाल में क्या है। इस सवाल में आपसे कहा जा रहा है कि sec A plus tan A, ठीक है, और फिर है आपका इनटू में है आपका वन माइनस साइन ए बराबर कॉस ए। ये आपका सवाल है और ये सवाल जो है आपको हंड्रेड परसेंट जो है इस तरह का सवाल जो आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए इस सवाल में आपको करना क्या है, इस सवाल को ध्यान से अगर हम देखें तो इस सवाल में आपको देखिए ये ये वाला पार्ट जो है, इस वाले पार्ट को आपको प्रूफ करना है कि ये कॉस ए के बराबर है, ठीक है, यानी आपको सिद्ध करना होता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बच्चों, सबसे पहले हम लोग जो ये वाला पार्ट जो है, इस तरफ वाला पार्ट को हम लोग लेते हैं, ठीक है। इस वाले पार्ट को जब हम लोगों ने लिया तो ये देखिए कुछ नहीं किया गया, यहाँ पे सिर्फ सवाल लिख दिया गया है। अब देखिए बच्चों, एक फॉर्मूला होता है आपका सेक ए, है ना, सेक ए, तो सेक थीटा बराबर क्या होता है, one by cos theta. Sec theta बराबर वन बाय कॉस थीटा आप लोग याद करते थे ना, तो इसी थीटा के जगह पर ए लिख रहा है ये, ठीक है। अगर ये थीटा के जगह पे ए लिखा तो यहाँ पर भी आपका ए हो जाएगा और कोई भी अंतर नहीं है। तो सेक थीटा का मतलब वन बाय कॉस ए, यानी सेक ए बराबर हम लोग लिख सकते हैं वन बाय कॉस ए, तो इसके बदले ही इसको लिखा गया है, ठीक है। उसके बाद हम बच्चों है प्लस, प्लस का साइन है यहाँ पे, तो हम लोग भी यहाँ पे प्लस का साइन दे देंगे। इसके बाद देखिए टेन ए, टेन ए को हम लोग लिखते हैं sine A by cos A, यानी टेन थीटा बराबर होता है sine theta by cos theta, है ना। तो ये इसका फॉर्मूला होता है, तो ये यहाँ से आया है, यानी टेन ए का मान ही होता है sine A by cos A, इतना लिख लिए। उसके बाद ये आपका वन माइनस साइन ए ये यहाँ पर आपको दिख रहा है, ठीक है, इतना आप समझ में आ गया। अब आपको अगला लाइन में क्या किया है, इन दोनों का एलसीएम लिया है, तो कॉस ए कॉस ए दोनों सेम है, तो सेम रहता है तो सेम एलसीएम आता है, तो आपका कॉस ए एलसीएम आ गया। अब इस कॉस ए को कॉस ए से कटाइएगा तो एक बार में कट जाएगा, और एक को जब ऊपर वाले से गुना कीजिएगा तो आपका वन ही आने वाला है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें इस कॉस ए से कॉस ए को कटाइएगा, एक बार में कटेगा, उसको एक से गुना कीजिएगा ऊपर वाले को तो ये साइन ए ही आने वाला है, यानी आपका जो है यहाँ पर one plus sine A by cos A आ गया, और ये आपका इंटू में पहले से था, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर वन प्लस साइन ए है, one plus one minus sine A है, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए एक फॉर्मूला होता है हम लोग का ए प्लस बी, एक बार ए प्लस बी और एक बार ए माइनस बी, तो ये किससे आता था, ए A square minus B square, A square minus B square के फॉर्मूला से क्या आता था, एक बार होल प्लस ए बी, एक बार whole plus A, A minus B, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए यही वन प्लस साइन ए और वन माइनस साइन ए आ रहा है, यानी कि यहाँ पर होने वाला है A square minus B square, जहाँ ए का मान में क्या रखेंगे वन और बी के मान में हो जाएगा आपका साइन ए, है ना। तो बी के मान में आपको हो जाएगा साइन ए, तो ए का मान में अगर वन है तो वन का आप स्क्वायर कीजिएगा और माइनस साइन का ए का स्क्वायर कीजिएगा, तो आप जैसे ही वन का आप स्क्वायर कीजिएगा तो वन ही आने वाला है, और साइन इसका होल स्क्वायर कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर ए आने वाला है। तो यहाँ पर आप समझ में आ गया आपको ये कहाँ से आया है, ठीक है। तो ये हो गया आपका, और नीचे आपका कॉस ए पहले से था ही था। तो अब बच्चों यहाँ पर देखिए one minus sine square A, इस वाले पार्ट को देखिए, ये भी आपका फॉर्मूला से आ रहा है। One minus sine square theta बराबर होता है कॉस स्क्वायर थीटा, लेकिन यहाँ पे थीटा के जगह पर ए का इस्तेमाल कर रहा है, तो one minus sine square A बराबर हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, और नीचे आपका पहले से था कॉस स्क्वायर ए, तो कॉस ए और कॉस, यहाँ पे दो को cos cos A cos square A है, तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, कॉस ए, हम लोग इसको लिख सकते हैं, देखिए ये कॉस स्क्वायर ए है ना, इसको आप लिख सकते हैं cos cos A into cos A, है ना, इसको लिख सकते हैं cos A into cos A, और नीचे में कॉस ए पहले से है, तो ये एक कॉस ए से एक कॉस ए कट जाएगा तो आपका सिर्फ कॉस ए बचेगा, तो वही को यहाँ पे लिख दिया गया कॉस ए, और ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आपको ये समझ में आ गया होगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैथ है, इसे आप एक बार प्रैक्टिस कर कर जरूर जाएंगे, ये आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे यदि पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। Thank you.